नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिक्षा की ज्योति ऑल क्लासेस पर। आज की क्लास में हम लोग हिस्ट्री के वाकाटक वंश को पढ़ने वाले हैं। ये एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि आजकल इस वंश से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं। जो वाकाटक वंश था इसकी स्थापना 255 में विंध्या शक्ति ने की थी। वाकाटक वंश की जो स्थापना थी 255 में विंध्या शक्ति ने की थी। वाकाटक वंश के जो पूर्वज थे वो सात वाहनों के अधीन बरार या विदर्भ के स्थानीय शासक थे। ये अब बातें आपको याद रखनी है कि वाकाटक वंश की जो स्थापना थी वो विंध्या शक्ति ने की थी और जो वाकाटक वंश के पूर्वज थे वो सात वाहनों के अधीन स्थानीय शासक थे। आगे चलकर विंध्या शक्ति का जो पुत्र था प्रवर सेन प्रथम, इसको आपको अच्छे से पढ़ना है। विंध्या शक्ति का जो पुत्र था प्रवर सेन प्रथम, उसने 275 से लेके 335 तक शासन किया। यानी कि विंध्य शक्ति का जो आगे उत्तराधिकारी था वो प्रवर सेन था। प्रवर सेन ने विंध्य शक्ति के बाद शासन किया वाकाटक वंश में। वाकाटक वंश का जो प्रवर सेन था वह पहला ऐसा शासक था जिसने सम्राट की उपाधि ली। सम्राट की उपाधि लेने वाला प्रवर सेन वाकाटक वंश का पहला शासक था। पुराणों से पता चलता है कि इसने चार अश्वमेध यज्ञ किए थे। अश्वमेध यज्ञ किसने किए थे? प्रवर सेन प्रथम ने। कितने किए थे? चार किए थे। प्रवर सेन प्रथम के बाद जो वाकाटक वंश था वो दो शाखाओं में बंट गया। ये आपको अच्छे से याद रखना है कि ऐसा कौन सा शासक था जिसके बाद वाकाटक वंश दो शाखाओं में बंट गया। तो आपका आंसर होगा प्रवर सेन के बाद वाकाटक वंश दो शाखाओं में बंट गया। वो दो शाखाएं कौन कौन सी थी? एक थी प्रधान शाखा और दूसरी थी बासीम शाखा। प्रधान शाखा और बासीम शाखा दोनों शाखाओं ने समांतर ही समांतर ही शासन करती रही कि एक तरफ प्रधान शाखा के जो शासक थे वो शासन कर रहे थे तो दूसरी तरफ बासीम शाखा के शासक शासन कर रहे थे। अल्तेकर का अनुमान है, अल्तेकर एक इतिहासकार थे, उनका जो अनुमान है कि जो प्रवर सेन प्रथम था उसने प्रत्येक यज्ञ, जो अश्वमेध यज्ञ की उसने प्रत्येक यज्ञ एक एक सैनिक अभियान की समाप्ति पर किया होगा। इस चीज़ को आपको याद रखना है।
प्रथम अभियान में उसने मध्य प्रांत के पूर्वी तथा उत्तरी भाग को जीत लिया। अपने प्रथम अभियान में उसने मध्य प्रांत के पूर्वी तथा उत्तरी पूर्वी भाग को जीत लिया। द्वितीय अभियान दक्षिण में हुआ, जिसमें उसने दक्षिण बरार तथा उत्तरी पश्चिमी आंध्र प्रदेश को जीत लिया। उसने शेष अभियानों में प्रवरसेन ने जो गुजरात तथा काठियावाड़ के शकों के ऊपर विजय प्राप्त की होगी। जो उसके पहले दूसरे अभियान के बाद उसने जो अभियान किए होंगे, उसमें अनुमान है कि उसने गुजरात और काठियावाड़ के शकों पर विजय पा ली होगी। इस प्रकार से उसके समय में वाकाटक राज्य का जो विस्तार था वो संपूर्ण मध्य प्रदेश में, संपूर्ण मध्य प्रदेश में बरार, मालवा तथा उत्तरी महाराष्ट्र, उत्तरी हैदराबाद और दक्षिणी कौशल के कुछ भागों तक हो गया। ये चीज़ आपको याद रखनी है। सातवाहन साम्राज्य के विघटन के बाद, सातवाहनों का जो विघटन हुआ तो वाकाटक वंश की स्थापना हुई। सातवाहनों के विघटन के बाद प्रवरसेन प्रथम ऐसा पहला शासक था जिसने दक्षिण को एक शक्तिशाली राज्य बना दिया। किसने बनाया शक्तिशाली राज्य वाकाटक वंश को? प्रवरसेन ने, प्रवरसेन प्रथम ने। प्रवरसेन प्रथम था जो उसके चार पुत्र थे। प्रवरसेन प्रथम के चार पुत्र थे, लेकिन दो पुत्रों के बारे में हमें कोई जानकारी नहीं मिलती, अज्ञात ही हैं, और दो पुत्रों के बारे में जानकारी मिलती है। उनमें से एक पुत्र का नाम थोड़ा अस्पष्ट ही है। उसमें कहा जाता है कि जो प्रवरसेन प्रथम का जो ज्येष्ठ पुत्र गौतमी पुत्र था, गौतमी पुत्र था जो उसका ज्येष्ठ पुत्र था, उसी के काल में मर गया। जो उसका सबसे बड़ा पुत्र था, ज्येष्ठ पुत्र था, वो प्रवरसेन जब शासन कर रहा था तो तब ही उसकी मृत्यु हो गई थी। जो प्रवरसेन का दूसरा पुत्र था, ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, उसने आगे चल के वासीम शाखा का की जो स्थापना की थी। प्रवरसेन के छोटे पुत्र ने, सर्वसेन ने बासीम शाखा की स्थापना की थी। आगे हम प्रधान शाखा के बारे में पढ़ते हैं। जो प्रधान शाखा थी, प्रधान शाखा का जो प्रथम शासक प्रवरसेन था, उसका ज्येष्ठ पुत्र था। आगे चलकर ज्येष्ठ जो उसका पुत्र था, उसका पुत्र यानी कि प्रवरसेन प्रथम का जो पौत्र था वो रुद्रसेन प्रथम था, और वो प्रवरसेन प्रथम के बाद प्रधान शाखा का शासक बनता है। कौन बनता है? रुद्रसेन। प्रवरसेन प्रथम का पौत्र आगे चल के प्रवरसेन प्रथम का उत्तराधिकारी बनता है।
वह पद्मावती ग्वालियर के भारशिव नाग शासक भवनाग की कन्या से उत्पन्न हुआ था। यानी कि जो रुद्रसेन प्रथम था, जो भवनाग थे वो उसके नाना थे। रुद्रसेन प्रथम के भवनाग नाना थे। जो भवनाग थे वो शिव भक्त थे और उन्हीं से प्रभावित होकर जो रुद्रसेन प्रथम था वो भी भगवान शिव का अनन्य भक्त बन गया। रुद्रसेन प्रथम का जो पुत्र और उत्तराधिकारी था वो पृथ्वीसेन प्रथम था। पृथ्वीसेन प्रथम था। ये नाम आपको अच्छे से याद रखने हैं। वाकाटक वंश की स्थापना की विंध्या शक्ति ने। विंध्या शक्ति के बाद उसका पुत्र आया प्रवरसेन प्रथम। प्रवरसेन प्रथम के आगे चार पुत्र थे, दो का हमें पता नहीं, दो के नाम मिलते हैं। एक उसका ज्येष्ठ पुत्र था जिसकी मृत्यु प्रवरसेन प्रथम के शासनकाल में ही हो गई थी, और उसका जो दूसरा पुत्र था सर्वसेन, उसने बासीम शाखा की स्थापना की। और प्रवरसेन प्रथम का जो ज्येष्ठ पुत्र था उसके पुत्र ने रुद्रसेन प्रथम उसका पृथ्वी प्रवरसेन प्रथम का जो उत्तराधिकारी बनता है। यानी कि प्रवरसेन प्रथम के बाद रुद्रसेन प्रथम प्रधान शाखा का शासक बनता है। फिर आगे चल के रुद्रसेन प्रथम का पुत्र पृथ्वीसेन प्रथम, रुद्रसेन प्रथम का जो पुत्र होता है वो पृथ्वीसेन प्रथम होता है, वो शासक बनता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है पृथ्वीसेन प्रथम। जो पृथ्वीसेन प्रथम था उसका जो शासन था उसके शासन को शांति और समृद्धि का शासन कहा जाता है। किसके शासन को शांति और समृद्धि का शासन कहा जाता है? तो पृथ्वीसेन प्रथम के शासन को शांति और समृद्धि का शासन काल कहा जाता है। वाकाटक लेखों में उसे अत्यंत पवित्र और धर्म विजय शासक कहा गया। किसको कहा गया? पृथ्वीसेन प्रथम को। किसको कहा गया? पृथ्वीसेन प्रथम को, जो आचरण में युधिष्ठिर के समान था और वह भी शिव का अनन्य भक्त था। जो आचरण में युधिष्ठिर के समान था और वह भी शिव का अनन्य भक्त था। ये चीज आपको याद रखनी है। पृथ्वीसेन के समय में वासीम शाखा में विंध्यासेन शासन कर रहा था। ये प्रधान प्रधान शाखा थी और जो वासीम शाखा थी ये एक दूसरे के समांतर ही शासन कर रही थी। जब पृथ्वीसेन प्रधान शाखा में शासन कर रहा था तो उस टाइम विंध्यासेन, जो विंध्यासेन था वो वासीम शाखा में शासन कर रहा था। विंध्यासेन ने कुंतल राज्य को जीता और इस कार्य में पृथ्वीसेन प्रथम ने उसकी सहायता की थी। इस चीज़ को आपको याद रखना है कि क्वेश्चन आ सकता है कि विंध्यासेन ने किस राज्य को जीतने में विंध्यासेन ने किस राज्य को जीतने में पृथ्वीसेन की सहायता ली थी, या पृथ्वीसेन प्रथम ने किस राज्य को जीतने में विंध्यासेन की सहायता की थी। ठीक है, कुंतल का प्रदेश इस समय कदम्ब वंश के शासन में था। उस समय कदम्ब वंश के शासन में था और वहाँ का जो शासक था संभवतः कंगवर्मन था। इस प्रकार जो पृथ्वीसेन प्रथम के समय में वाकाटक वंश की जो शक्ति और प्रतिष्ठा दोनों ही बढ़ गई थी। जब पृथ्वीसेन प्रथम शासन कर रहा था दक्षिण में तो उत्तर में उत्तर में जो महान सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय था वो शासन कर रहा था। और उसे उसे क्या आवश्यकता थी? उसे गुजरात और काठियावाड़ के शकों को हराना था। और ये संभव तभी था जब वाकाटक वंश चंद्रगुप्त द्वितीय की हेल्प करते, उसको सहायता देते तो उसको शकों को काठियावाड़ और गुजरात के शकों को हराना आसान हो जाता। इसके लिए उसने क्या किया? इसके लिए उसने अपनी पुत्री का विवाह पृथ्वी <clears throat> पृथ्वीसेन प्रथम के पुत्र से कर दिया। अतः उसने अपनी पुत्री प्रभावती गुप्ता का जो विवाह था पृथ्वीसेन प्रथम के पुत्र रुद्रसेन द्वितीय के साथ कर दिए। ये रुद्रसेन द्वितीय काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है कि जो गुप्त वंश में प्रभावती गुप्ता का जो शादी थी वो रुद्रसेन द्वितीय के साथ हुई थी। ये वैवाहिक संबंध दोनों वंशों के लिए ही लाभकारी था। जो जो संबंध बने इसका वाकाटक वंश को भी फायदा हुआ और <clears throat> गुप्त वंश को तो फायदा होना ही था, उसने तो फायदे के लिए ही ये शादी रचाई थी। इस विवाह के पाँच वर्ष बाद ही पृथ्वीसेन प्रथम की मृत्यु हो जाती है। पृथ्वीसेन प्रथम के पश्चात जो रुद्रसेन द्वितीय था उसने तो गद्दी पर बैठना ही था। रुद्रसेन द्वितीय यानी कि चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त द्वितीय का जो दामाद था वो राजगद्दी पर बैठ जाता है। रुद्रसेन द्वितीय ने अपने ससुर के प्रभाव से शैव धर्म छोड़ वैष्णव धर्म को अपना लिया। यानी कि रुद्रसेन द्वितीय ने चंद्रगुप्त द्वितीय के प्रभाव से शैव धर्म छोड़ के वैष्णव धर्म अपना लिया। तीस वर्ष की आयु में रुद्रसेन द्वितीय की मृत्यु हो जाती है। रुद्रसेन द्वितीय की तीस वर्ष की आयु में मृत्यु हो जाती है। जब रुद्रसेन की मृत्यु हो जाती है तो उस समय जो उसके पुत्र थे वो अवयस्क अवयस्क ही थे, जिसके नाम थे, एक नाम था एक का नाम दिवाकर दिवाकर था और दूसरे का नाम दामोदर सेन था। एक का नाम दिवाकर था और दूसरे का नाम दामोदर सेन था। ये दो पुत्र थे प्रभावती गुप्ता के और रुद्रसेन द्वितीय के। पुत्र तो छोटे थे तो जो शासन था वो प्रभावती गुप्ता के संरक्षण में उसने संभाला। यह काल वाकाटक गुप्त वंश का स्वर्ण काल था। स्वर्ण काल अपने आप में ही था कि जो उसके प्रभावती गुप्ता के पुत्र छोटे थे, प्रभावती गुप्ता शासन संभाल रही थी और इस काम में उसकी जो सहायता था उसका पिता चंद्रगुप्त द्वितीय कर रहा था। प्रभावती गुप्ता के संरक्षण काल के बाद उसका कनिष्ठ पुत्र दामोदर सेन प्रवरसेन द्वितीय के नाम से गद्दी पर बैठता है। किस नाम से बैठता है? प्रवरसेन द्वितीय के। पृथ्वीसेन द्वितीय प्रधान शाखा का अंतिम शासक था। जब वो जो प्रभावती गुप्ता का पुत्र था, वो प्रवरसेन द्वितीय के नाम से गद्दी पर बैठता है। इसके बाद एक तो शासक नरेंद्र नरेंद्र सेन ऐसे कुछ आते हैं। उसके बाद जो हमने, हमें याद करना है, हमें अंतिम शासक याद करना है। तो अंतिम शासक कौन था? पृथ्वी सेन द्वितीय प्रधान शाखा का अंतिम शासक था। इस चीज़ को आपको याद रखना है। <clears throat> उसके बाद उसका जो राज्य था, प्रधान शाखा का जो राज्य था, वो वासीम शाखा के हरिषेण के हाथों में चला जाता है। अब जो बासीम शाखा थी, उसकी, उसका जो संस्थापक था, वो हमने देख लिया था कि सर्वसेन था। प्रवरसेन प्रथम के छोटे पुत्र जो सर्वसेन थे, उसने ही वासीम शाखा की स्थापना की थी और जिसकी स्थापना 303 ईस्वी में की थी। उसने वत्सगुलम नामक स्थान पर एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर ली थी। वत्सगुलम, ये आपको याद रखना है। वत्सगुलम जो महाराष्ट्र के अकोला ज़िले में है, अब जो वत्सगुलम है वो महाराष्ट्र के अकोला ज़िले में है। बासीम शाखा के अगर हम प्रमुख राजाओं की बात करें तो सर्वसेन, विंध्याशक्ति द्वितीय, उसके बाद प्रवरसेन द्वितीय, फिर हरिषेण। जो हरिषेण था वो बासीम शाखा का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। यह वाकाटक वंश का अंतिम शासक था। प्रधान शाखा का अंतिम शासक देख लिया हमने। अब वा, वाकाटक वंश का जो अंतिम शासक, वाकाटक वंश का पूरे का प्रधान शाखा का अंतिम शासक था और जो हरिषेण है ये वाकाटक वंश का अंतिम शासक था। वाकाटक वंश का अंतिम शासक था। वाकाटक वंश के राजा प्रवरसेन द्वितीय ने मराठी प्राकृत काव्य सेतुबंध की रचना की। ये चीज़ें आपको याद रखनी है कि जो वाकाटक वंश का राजा प्रवरसेन द्वितीय था। क्वेश्चन आ सकता है कि सेतुबंध की रचना किसने की? तो प्रवरसेन द्वितीय ने की। प्रवरसेन द्वितीय ने की। सर्वसेन ने हरिविजय, हरिविजय की रचना किसने की? सर्वसेन ने की। और सेतुबंध की रचना की प्रवरसेन ने की। इन चीज़ों को आपको याद रखना है। संस्कृत की जो वैदर्भी शैली थे उसका जो विकास है वो वाकाटक नरेशों के दरबार में हुआ। संस्कृत की वैदर्भी शैली का पूर्ण विकास वाकाटक नरेशों के दरबार में हुआ। कुछ विद्वानों का मत है कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय के राजकवि कालिदास थे, उन्होंने कुछ समय के लिए प्रवरसेन द्वितीय की राज्यसभा में निवास किया था। वहां उन्होंने उसके सेतुबंध का संशोधन किया तथा वैदर्भी शैली में अपना काव्य मेघदूत लिखा। वाकाटक नरेश ब्राह्मण धर्म को मानने वाले थे। वे शिव और विष्णु के अनन्य उपासक थे।
बाटक वाकाटक नरेश पृथ्वीसेन द्वितीय के सामंत पृथ्वीसेन द्वितीय के सामंत व्याघ्रदेव ने नचना के मंदिर का निर्माण करवाया था। नचना के मंदिर का निर्माण करवाया था। क्वेश्चन आ सकता है कि नचना के मंदिर का जो निर्माण है वो किसके शासनकाल में हुआ? तो पृथ्वीसेन द्वितीय के। अजंता का सोलवा अजंता का अजंता का अजंता का सोलहवां तथा सत्रहवां गुहा विहार और उन्नीसवां गुहा चैत्य का निर्माण वाकाटक के शासन, वाकाटकों के शासनकाल में हुआ था। अजंता के सोलहवां और सत्रहवां गुहा विहार और उन्नीसवां गुहा चैत्य, उन्नीसवां गुहा चैत्य का जो निर्माण था वो वाकाटकों के शासन में हुआ था। अजंता अभिलेख में विंध्या शक्ति को वंश केतु कहा गया है। किसको वंश केतु कहा गया है? विंध्या शक्ति को। विंध्या शक्ति कौन था? संस्थापक था। विंध्या शक्ति कौन था? संस्थापक था। वाकाटक वंश का संस्थापक था विंध्या शक्ति और विंध्या शक्ति को वंश केतु कहा गया है। कहा जाता है कि उसके क्रोध, कहा जाता है कि जो विंध्या शक्ति था उसके क्रोध को देवता भी नहीं रोक सकते थे। वह इंद्र के समान प्रभाव वाला था। अब एक बार हम वाकाटक वंश के जो शासक थे उसको थोड़ा सा रिपीट कर लेते हैं क्योंकि इसमें कंफ्यूजन सी बनी रहती है। जो वाकाटक वंश का संस्थापक था वो था विंध्याशक्ति। विंध्याशक्ति वाकाटक वंश का संस्थापक था। आगे चल के विंध्याशक्ति के जो पुत्र था प्रवरसेन था, प्रवरसेन था। प्रवरसेन के चार पुत्र थे लेकिन दो अज्ञात थे और उनमें से दो, एक ज्येष्ठ पुत्र गौतमी पुत्र था और दूसरा सर्वसेन था। जो गौतमी पुत्र था उसकी जो मृत्यु थी वो प्रवरसेन प्रथम के शासनकाल में ही हो गई थी। आगे चल के जो प्रवरसेन का ज्येष्ठ पुत्र गौतमी पुत्र था उसका पुत्र रुद्रसेन प्रथम यानी कि प्रवरसेन प्रथम का पौत्र रुद्रसेन प्रथम प्रधान शाखा का जो शासक बनता है। रुद्रसेन प्रथम के बाद पृथ्वीसेन प्रथम शासक बनता है। पृथ्वीसेन वो होता है जो चंद्रगुप्त द्वितीय का समकाली होता है। उसके बाद पृथ्वीसेन प्रथम का पुत्र रुद्रसेन द्वितीय शासक बनता है। रुद्रसेन द्वितीय के दो पुत्र थे, दिवाकर सेन और दामोदर सेन। जो दामोदर सेन था वो प्रवर सेन द्वितीय के नाम से शासक बनता है। उधर बासीम शाखा का जो संस्थापक था वो सर्वसेन था। सर्वसेन के बाद विंध्याशक्ति, फिर प्रवरसेन द्वितीय और जो हरिसेन था वो अंतिम शासक था। हरिसेन बासीम शाखा का भी अंतिम अंतिम शासक था और पूरे वाकाटक वंश का भी अंतिम शासक था। नेक्स्ट क्लास में हम इसके क्वेश्चन आंसर कर लेंगे।
उम्मीद है आपको क्लास समझ में आई होगी। एक बार समझ में ना आई तो आप दोबारा देख सकते हैं, जिससे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो thanks for watching, धन्यवाद।